अगर आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव डायग्नोज होते हैं और अगर आपको कम से कम बहत्तर घंटे की हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है तो आपको ये लमसम बेनिफिट, मान लेते हैं दो लाख रुपए, वो आपको मिल जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आज के Video में हम कवर करेंगे corona Rakshak Policy के बारे में, जो कि एक individual non linked non participating health insurance plan है। ये एक प्योर रिस्क प्रीमियम प्रोडक्ट है। इंडिविजुअल का मतलब है कि आप इस प्लान को सिर्फ इंडिविजुअली ले सकते हैं अपने लिए या अपने किसी नॉन पर्सन के लिए। आप इसको फैमिली फ्लोटर की तरह नहीं ले सकते हैं। नॉन लिंक्ड और नॉन पार्टिसिपेटिंग का मतलब है कि इस प्लान का जो प्रीमियम आप पे करते हैं उसके अगेंस्ट आपको कोई भी बोनस बेनिफिट या फिर आपको कोई भी मार्केट रिलेटेड रिटर्न्स नहीं मिलेंगी। हेल्थ इंश्योरेंस प्लान है तो आपकी इसकी कवरेज जो है वो हेल्थ इंश्योरेंस के अगेंस्ट हो रही है। कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस के स्पेसिफिकली ध्यान में रख के ये प्लान को लॉन्च किया गया है और एक प्योर रिस्क प्रीमियम प्रोडक्ट है। इसका मतलब जो भी आप प्रीमियम पे कर रहे हैं वो सिर्फ रिस्क कवरेज के लिए है, इसमें कोई भी आपको मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं मिलेगा। Corona Rakshak Policy एक अफोर्डेबल हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी है। लास्ट ईयर जून दो हज़ार बीस में I R D A ने सर्कुलर जारी किया था, जिसके थ्रू उसने सभी कंपनीज को इस पॉलिसी को लॉन्च करने के लिए कहा था और इसके जो कोर प्रोडक्ट है उसकी डेफिनेशन में या उसके Features के अंदर कोई भी चेंज करना उनको अलाउड नहीं था। इस स्टैंडर्ड प्रोडक्ट को अट्ठारह साल से लेके पैंसठ साल तक की एज के लोग ले सकते हैं। इसके अंदर एक लमसम बेनिफिट मिलता है अगर आप कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव डायग्नोस होते हैं एक गवर्नमेंट एक्रेडिटेड लैब से टेस्ट कराने के बाद। इस पॉलिसी के अंदर आप पचास हज़ार से लेके ढाई लाख रुपए तक का कवरेज करा सकते हैं पचास पचास हज़ार रुपये के मल्टीपल्स में, यानी कि पचास हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख या ढाई लाख रुपए का सम इंश्योर आप करा सकते हैं। अगर आप कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव डायग्नोज होते हैं और अगर आपको कम से कम बहत्तर घंटे की हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि कम से कम तीन दिन की हॉस्पिटलाइजेशन की आपको ज़रूरत पड़ती है, तो आपको ये लमसम बेनिफिट जो भी इसका आपने सम इंश्योर्ड लिया है, मान लेते हैं दो लाख रुपए, वो आपको मिल जाएगा। इस पर्टिकुलर पॉलिसी के अंदर आपका एक्चुअल मेडिकल खर्चा कितना होता है उसका कोई लेना देना नहीं है। फॉर एग्जांपल, आपने अगर मेडिकल आपका खर्चा आता है करीबन दो लाख रुपए का, लेकिन आपने अगर इस पॉलिसी को ढाई लाख रुपए का सम इंश्योर्ड लिया है तो आपको two and half lakh rupees का लमसम बेनिफिट मिल जाएगा। दूसरी तरफ अगर आपका मेडिकल एक्सपेंसेस आते हैं टोटल करीबन पाँच लाख रुपए के लिए, लेकिन अगर आपने कवरेज ले रखी है ढाई लाख रुपए के लिए तो आपको ढाई लाख रुपए का लमसम बेनिफिट मिलेगा। तो इस पर्टिकुलर पॉलिसी को अगर हम कंपेयर करें तो आप इसकी तुलना एक टर्म प्लान से ले सकते हैं, जस्ट एग्जांपल के लिए, जहां पे टर्म प्लान में आप प्रीमियम पे करते हैं पूरी अपनी लाइफ इंश्योरेंस की कवरेज के लिए। इसी तरीके से आप कोरोना वायरस की कवरेज के लिए इस पर्टिकुलर प्लान को ले रहे हैं, जहां पे आपको लमसम बेनिफिट मिलेगा डायग्नोस होने के केस के अंदर।
इस पॉलिसी के अंडर आपको तीन Policy Tenure की ऑप्शन मिलती है, साढ़े तीन महीने, साढ़े छः महीने और साढ़े नौ महीने। अगर डेज टर्म में बात करें तो एक सौ पाँच दिन, एक सौ पचानवे दिन और दो सौ पचासी दिन। इनमें से पंद्रह डेज़ का वेटिंग पीरियड होता है, यानी कि इफेक्टिवली ये पॉलिसी तीन, छः और नौ महीने के लिए या नब्बे, एक सौ अस्सी और दो सौ सत्तर दिन के लिए अवेलेबल रहती है। अगर आप शुरू के पंद्रह दिन में कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव डायग्नोज होते हैं और आपको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है तो आपको इसका लमसम बेनिफिट अवेल करने की ऑप्शन नहीं मिलेगी। लेकिन बाद के तीन, छः और नौ महीने के अंदर अगर आप पॉजिटिव डिक्लेयर होते हैं और साथ में आपके आपको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है तो आपको पूरा का पूरा लमसम बेनिफिट सारी कंडीशंस पूरी करने पे मिल जाएगा। इस पॉलिसी के लिए दिए गए प्रीमियम को आप इनकम टैक्स के सेक्शन एटी डी के अगेंस्ट Tax Benefit के रूप में क्लेम कर सकते हैं। ये एक सिंगल प्रीमियम पॉलिसी है और इस प्लान के अंडर आपको कोई death benefit, maturity benefit, surrender value या लैप्स होने पे पॉलिसी के कोई भी अमाउंट वापस नहीं मिलेगा। अगर आपके पास पहले से एक ऐसा हेल्थ इंश्योरेंस प्लान है जो कि कोविड की कवरेज दे रहा है आपको, तो क्या आपको ये पर्टिकुलर प्लान लेना चाहिए? उसका आंसर होगा मेरे हिसाब से हाँ, आपको फिर भी इस पॉलिसी को कंसिडर करना चाहिए, because आज की डेट में मेडिकल के खर्चे काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं और उस टाइम पे आप ये नहीं देख सकते हैं कि आपका खर्चा टोटल कितना जाएगा। और भगवान ना करे अगर आपको या फिर आपके किसी प्रियजन को कोविड हो जाता है और आपने उसके अगेंस्ट इंश्योरेंस नहीं ले रखी है तो मेडिकल के खर्चे आपके फाइनेंशियल प्लानिंग पे बहुत बड़ा डेंट डाल सकते हैं। तो अगर एक छोटा सा प्रीमियम देके आपको एक बड़े कवरेज की आपको गारंटी मिलती है तो आपको उसको ज़रूर लेना चाहिए, ऐसी मेरी रिकमेंडेशन रहेगी। और अगर आपके पास कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी अभी तक भी नहीं है तो आपको इस पॉलिसी को ज़रूर कंसिडर करना चाहिए ताकि आपको आपके अनप्लान्ड खर्चों के अगेंस्ट कवरेज मिल सके। डिफरेंट कंपनीज ने इसके डिफरेंट प्रीमियम्स ऑफर किए हैं। आप ऊपर स्क्रीन पे देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने दो कंपनीज के प्रीमियम्स दिखाए हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी वेरिएशन इसके अंदर अवेलेबल है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप किसी साइट पे जैसे कि पॉलिसी बाज़ार है उसके ऊपर जाके डिफरेंट प्रीमियम्स को कंपेयर कीजिए और देखिए कि कहाँ पे आपको कम से कम प्रीमियम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सम इंश्योर्ड का कवरेज मिल रही है। कोरोना रक्षक और कोरोना कवच पॉलिसी के अंदर तीन मेन डिफरेंस है। कोरोना रक्षक पॉलिसी एक बेनिफिट बेस्ड प्लान है जहां पे आपको लमसम अमाउंट मिलता है इररिस्पेक्टिव कि आपके मेडिकल एक्सपेंसेस क्या रहते हैं। दूसरी तरफ कोरोना कवच एक इंडेमनिटी बेस्ड प्लान है, यानी कि वो आपको कवरेज देगा उस अमाउंट के लिए जितने आपके मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे। दूसरा डिफरेंस इन दोनों के अंदर है कवरेज का। कोरोना रक्षक पॉलिसी सिर्फ इंडिविजुअल कवरेज के लिए ही इशू की जा सकती है, जबकि corona Kavach policy family floater या फिर इंडिविजुअल दोनों केसेस के लिए इशू की जा सकती है। लास्ट डिफरेंस दोनों के बीच में है कवरेज अमाउंट का।
Corona Rakshak policy के अंदर आप टोटल पचास हज़ार से लेकर ढाई लाख रुपए तक का सम इंश्योर्ड ले सकते हैं, जबकि कोरोना कवच के अंदर आप पचास हज़ार से लेकर पाँच लाख रुपए तक का कवर ले सकते हैं। कोरोना कवच के ऊपर मैं एक और अलग से Video बनाऊंगा, तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज की Video में सिर्फ इतना ही। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में दें। I hope कि आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें, आपको कोविड नाइन्टीन का सामना ना करना पड़े। अपना और अपने प्रियजनों का ख्याल रखें, डबल मास्किंग यूज़ करें, हाथ बार बार धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें। जल्दी आएंगे एक और Video लेके, तब तक के लिए बचाते रहें, कमाते रहें, because every paisa matters.